दोस्तों, बरसात के मौसम में गरम गरम अदरक की चाय पीने का मजा ही कुछ और है। सर्दी खांसी दूर करने के साथ ही अदरक और भी कई बीमारियों में फायदेमंद होता है, तो इसी के बारे में इस video में जानेंगे। वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों नंबर 1, यदि आपको भूख नहीं लगती है तो अदरक को बारीक काटकर नमक छिड़क कर आप खाइए। इससे कब्ज की शिकायत आपकी दूर होगी और भूख आपको खुल के लगेगी। दोस्तों नंबर 2, अदरक खाने से पाचन शक्ति मजबूत होती है। दोस्तों नंबर 3, बुखार होने पर अदरक और पुदीने का काढ़ा बनाकर आप पीजिए, आपका बुखार तुरंत गायब हो जाएगा। दोस्तों नंबर 4, अदरक के रस में शहद डालकर चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों नंबर 5, जुकाम से यदि आप परेशान हैं तो अदरक वाली चाय पीजिए, आपको तुरंत ही राहत मिलेगी। दोस्तों नंबर 6, लगातार उल्टी यदि आपको आ रही है तो अदरक के रस में आप प्याज का रस मिलाकर पी लीजिए, आपकी उल्टी की शिकायत दूर हो जाएगी। दोस्तों नंबर 7, पेट दर्द होने पर अदरक और पुदीने के रस में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर आप पी लीजिए। दोस्तों नंबर 8, अदरक को कूटकर पानी में उबाल लीजिए और इस पानी को दिन में 3 बार आप पीजिए, आपकी लूज मोशन की समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों नंबर 9, अदरक में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स एलर्जी और इन्फेक्शन से लड़ने में हमारी मदद करते हैं। डेली अदरक खाने से सांस से संबंधित बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। दोस्तों नंबर 10, अदरक के रस में मेथी दाना और शहद मिलाकर खाने से अस्थमा के मरीजों को तुरंत ही राहत मिलती है। दोस्तों नंबर 11, अदरक के एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण महिलाओं को पीरियड के दर्द से छुटकारा दिलाते हैं। पीरियड के दौरान होने वाली गैस्ट्रिक की समस्या यदि आपको होती है तो अदरक खाने से दूर हो जाएगी। दोस्तों नंबर 12, माइग्रेन के दर्द में सिर पर अदरक का पेस्ट लगाने से आपको दर्द से राहत मिलती है। ये लेप लगाने से सिर में ब्लड का फ्लो तेज हो जाता है, जिससे दर्द से आपको तुरंत ही आराम मिल जाता है। दोस्तों नंबर 13, यदि आप जॉइंट पेन से परेशान हैं तो पानी में अदरक का रस मिलाकर आप नहा लीजिए, आपके दर्द की समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों नंबर 14, रेगुलर अदरक का रस पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है, ब्लड फ्लो को ठीक करता है, जिससे हार्ट अटैक की समस्या कम हो जाती है। दोस्तों नंबर 15, अदरक को सर्दी के लिए बेस्ट माना जाता है। दरअसल ये सर्दी पैदा करने वाली बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है। दोस्तों नंबर 16, यदि आप गैस की समस्या से परेशान रहते हैं तो आधा चम्मच पिसी हुई सौंठ में नमक मिलाकर दिन में आप 3 बार गर्म पानी के साथ खा लीजिए, आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा। दोस्तों नंबर 17, अपनी बढ़ी हुई तोंद को यदि आप कम करना चाहते हैं तो 10 ग्राम अदरक को छीलकर छोटे टुकड़े करके तावे पर थोड़े से पानी के साथ आप भून लीजिए। जब पानी सूख जाए तो इसमें 1 चम्मच देसी घी डालकर अच्छी तरह इसको भून लीजिए और इसे खाना खाने के साथ आप खाइए, बढ़ी हुई तोंद आपकी कम होने लगेगी। दोस्तों, ऐसे वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।